लेकिन इस बीच अल्ट्राटेक के नतीजे आ गए हैं और अनुमान था कि बहुत ही जोरदार प्रदर्शन देखने को मिलेगा। ये उम्मीद से काफी बेहतर नंबर है। मुनाफा का आंकड़ा आपकी स्क्रीन पर दो हज़ार दो सौ अट्ठावन करोड़, जहां पर अनुमान था दो हज़ार पचास करोड़ का। तो यहां पर आप कह सकते हैं कि करीब दो सौ करोड़ का एक बीट है मुनाफे के फिगर में। आप गौर करिए रेवेन्यू कंपनी ने क्या डिलीवर किया है, तो रेवेन्यू का आंकड़ा आया है करीब करीब बीस हजार चार सौ उन्नीस करोड़ पर, जहां पर हम अनुमान लगाकर बैठे थे कि उन्नीस हजार नौ सौ पचहत्तर करोड़ ये आंकड़ा देखने को मिलेगा। तो प्रॉफिटेबिलिटी में दो सौ करोड़ प्लस का बीट, रेवेन्यू के पैमाने पर भी एक बड़ा बीट देखने को मिल रहा है। और साथ ही साथ अगर आप ध्यान दें इबिटा ऑपरेशनली मजबूत तिमाही चार हजार एक सौ चौदह करोड़ का ये फिगर कंपनी ने डिलीवर किया है, जहां पर एक्सपेक्टेशन थी ये छत्तीस सौ पचासी करोड़ के आसपास फिगर आता हुआ दिखाई देगा। तो हर पैमाने पर अब इजाफा ही देखने को मिलेगा। उस लिहाज से जो एक्सपेक्टेड मार्जिन्स हैं कि एटीन एंड हाफ परसेंट के आसपास आएंगे, इन नंबर्स को अगर आप जहन में रखेंगे तो वो बीस परसेंट के करीब होने चाहिए मार्जिन्स। बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस, इसीलिए वो स्टॉक करीब करीब तीन परसेंट तक का इजाफा दिखा रहा है। अब वॉल्यूम ग्रोथ करीब दस परसेंट एक्सपेक्टेड थी, कुछ देर में वो डिटेल भी आ जाएगा, लेकिन देखिए बीस परसेंट का मार्जिन eighteen point four five percent के अनुमान के सामने वो ट्वेंटी परसेंट का मार्जिन कंपनी ने डिलीवर किया है। और वॉल्यूम ग्रोथ भी फिर दस परसेंट के ऊपर ही होनी चाहिए, क्योंकि इस क्यू फोर के बीचों बीच हमने देखा था एक अच्छा खासा पिकअप देखने को मिला था, डिमांड अच्छी थी, कंपनी ने अच्छा खासा कैपेसिटी रैंप अप भी किया है, जो नई कैपेसिटीज जोड़ी हैं। तो हर पैमाने पर कंपनी ने एक बहुत बढ़िया प्रदर्शन दिखाया, दस हजार एक तक गया और नौ हजार नौ सौ निन्यानवे के आसपास स्टॉक।
गजब है। और अपन ने स्ट्रेट को बढ़िया एंजॉय कर लिया है भाई। गाबा सर आपकी बार दस हजार पार लीजिए भाई, दस हजार ग्यारह दिन का हाई मेरी स्क्रीन पे दिखा रहा है। सही है, एकदम चकाचक। आपके चरण का है?
हाँ जी
<laughs> गाबा सर, वो बहुत बढ़िया, मैं कह रहा था आपके चरण का है, गजब है। दस हजार के ऊपर देख लिया अपन ने, हो गया अपना काम, बढ़िया ट्रेड मिल गया, बढ़िया कमाई हो गई, जबकि रिजल्ट का रिस्क सामने खड़ा था।
ऐसी क्या बात है। यस, यस।
गाबा सर दस हजार तो हो गया, व्हाट्स नेक्स्ट?
जी दस हजार दो सौ, उसके बाद दस हजार पांच सौ। खाली आज का रिजल्ट अच्छा है, स्टॉप होगा नाइन एट सेवन फाइव वही। अगर वो हायर मूव निकाल,
क्या गाबा सर, बहुत अच्छा नंबर आया है।
मुझे हायर मूव निकालना है तो दस हजार दो सौ, चार सौ, पांच सौ। यस, स्ट्रक्चर तो अब भी ठीक है, बुरा नहीं लगता अब तक मुझे, अब तक ठीक है।
ये जी वैसे इनसे पूछो ना कि कैसे कर लेते तो गाबा जी बड़ी कूल, बड़े आराम से।
हाँ,
ये वैसे है दस हजार दो सौ के लेवल्स। शरद, नंबर्स को आप भी आ, आ, कैसे रेट करेंगे और आ, क्या कमेंट्री स्पेसिफिक आप सुनना चाहेंगे इस बहुत ही जोरदार क्वार्टर के बाद?
देखिए बिल्कुल बीट तो है टॉप लाइन बॉटम लाइन दोनों के ही नंबर्स पे। तो मुझे लगता है जो कमेंट्री में खास करके ज्यादातर सीमेंट कंपनीज में सुनना चाहता हूँ वो कब तक आएगी पता नहीं मेरे को, but mainly raw material side पे जो प्रेशर है वो कितना ईज हो रहा है उस पर मेरा फोकस रहेगा। आ, खास करके पेटकोक वगैरह की कीमतों में कैसे बिहेव कर रहे हैं इंटरनेशनली, वहाँ पे थोड़ा सा चैलेंज बन रहा है। लॉन्ग टर्म में तो मैं ये मानता हूँ कि वो नॉर्मलाइज हो जाएगा, बट शॉर्ट टर्म में वहाँ कैसे बन रहा है उस पर फोकस है। और दूसरा जो कंपटीशन है उसको केटर उसको टेक ओवर करने के लिए कंपनी क्या कर रही है, आ, कोई छोटे मोटे एक्विजिशन वगैरह की भी बातें चल रही थी, अगर वहाँ से भी कुछ और निकल के आता है तो वो एक ट्रिगर हो सकता है कंपनी के लिए। बट ऑलरेडी एक डोमिनेंट पोजीशन है तो बहुत बड़ा कुछ करना इनके लिए थोड़ा मुश्किल होगा। मुझे लगता है जो थोड़े बहुत एक्विजिशन ये बताते हैं उसमें से क्या पॉजिटिव ट्रिगर निकल के आता है और मेनली रॉ मटेरियल का आउटलुक क्या है, प्राइमरी उसी पे फोकस रहना चाहिए।
क्या बढ़िया गाबा सर, ये बढ़िया कॉल थी। This calls for a celebration. अरे यार गाबा सर है नहीं, जब आएँगे तब ये सेलिब्रेशन की बात कंटिन्यू करूँगा। <laughs> अभी।